Good morning everyone. Today we will continue our second chapter 2.2 Partnership Organization. Today we will discuss a type of partners. Type of partners जो है इसमें बेटा there are generally two type of partners in partnership firm. Partnership firm में दो प्रकार के जो partners हैं वो होते हैं। एक जो पहला जो है those partners who are directly related with the firm, यानी कि वो पार्टनर जिसका फर्म से सीधा संबंध होता है, वो क्या करते हैं बेटा, वो कैपिटल जो है, मनी जो है फर्म में इन्वेस्टमेंट करते हैं, प्रॉफिट और लॉस जो है इसमें उनका हिस्सा होता है। इस प्रकार के जो partners होते हैं इनको हम फुल फ्लैग partners के नाम से जानते हैं। सेकेंडली जो है करा कि not full fledged partners. Not full fledged partners में क्या होता है कि वो partners जो हैं जो who do not have full interest in the business of firm, business में उनका पूरा इंटरेस्ट नहीं होता। They are associated with the firm because of some special motive motive. It is not essential for them to make any investment in the firm and they do not aim at getting any share in the profit and loss. They are liable as not full fledged partners. क्या कह रहा है बेटा, एक हमारा जो है एक partners जो है वो फुल फ्लैग partners होता है जिसका यानी कि फर्म से सीधा संबंध होता है, वो मनी इन्वेस्टमेंट करता है, ठीक है, प्रॉफिट और हिस्सा, प्रॉफिट और लॉस जो है उसमें हिस्सा लेता है। इस प्रकार का partners जो होता है उसको हम फुल फ्लैग partners कहते हैं। दूसरा जो है वो, वो साझेदार, वो partners जिनका फर्म में व्यवसाय में पूर्ण हित नहीं होता, ये partners किसी विशेष मोटिव से फर्म में जुड़े होते हैं। इनके द्वारा फर्म में पूंजी लगाना व प्रॉफिट और लॉस में शेयर्स जो है वो प्राप्त करना जरूरी नहीं है। इन्हें नॉट फुल फ्लैग partners कहते हैं। दो कि हम नीचे अभी डिस्कस करेंगे कि फुल फ्लैग partners में बेटे कौन कौन आते हैं और नॉट फुल फ्लैग partners में कौन कौन आते हैं। तो देखिए सबसे पहले जो है ए, हमारा जो फुल फ्लैग partners है, फुल फ्लैग partners क्या होता है, those partners who are directly कह रहा है कि related with the firm, they invest money in the firm and have a share its profit and loss. क्या कह रहा है बेटा, जो फुल फ्लैग partners जो हैं इसमें जो इस प्रकार का मैंने बताया कि फुल फ्लैग पार्टनर्स जो है वो इसमें फर्म जो है उसमें सीधा संबंध होता है, इसका प्रॉफिट और लॉस में हिस्सा होता है और दूसरे जिनको हम फुल फ्लैग partners के नाम से जानते हैं। अब देखिए फुल फ्लैग जो partners हैं इसमें हम किस किस को इंक्लूड करते हैं। फुल फ्लैग partners जो है जिसमें पहला पार्टनर है active partners. Full fledged partners जो है जिसमें मैंने कहा था कि बेटा जिसका, जिस partners का फर्म से डायरेक्ट रिलेटेड होता है, डायरेक्ट उससे कांटेक्ट होता है, सीधा संबंध होता है, ऐसा जो partners होता है वो प्रॉफिट है और लॉस में हिस्सा लेता है, कैपिटल इन्वेस्टमेंट करता है, तो इस प्रकार का जो partners है उसको हम फुल फ्लैग partners कहते हैं। जिसमें पहला partners है active partners. Those partners who take active participation in the administration of the firm are called active partners. कह रहा कि beside they invest money in the firm and have a share in its profit, profit and profit and loss. They have unlimited liabilities. These करा के partners act as agent of the firm. In the other words, all other partners are, uh, responsible their, uh, responsible for their deal and alone as agent and done as a agent. They are also known as a general और ordinary partners. क्या कह रहा है बेटा इसमें देखिए, पहला जो फुल फ्लैग partners में पहला जो partners बताया मैंने वो बताया कि एक्टिव partners, जिसको हम सक्रिय साझेदार कह सकते हैं। कह रहा कि वे partners जो फर्म के ऑपरेशन में एक्टिव रूप से भाग लेते हैं उनको हम एक्टिव partners कहते हैं। इसके अतिरिक्त ये, जो फर्म में कैपिटल इन्वेस्टमेंट करते हैं, प्रॉफिट और लॉस जो है इसमें शेयर लेते हैं। क्या कह रहा है कि ये जो partners जो हैं फर्म में एक एडमिनिस्ट्रेटिव के रूप में एक्टिव रूप में से हिस्सेदार होते हैं, इन्वॉल्व होते हैं और करा कि ये कैपिटल इन्वेस्टमेंट करते हैं, प्रॉफिट और लॉस जो है उसमें हिस्सा होता है, इनकी लाइबिलिटी जो है अनलिमिटेड होती है। ऐसे जो partners के जो एजेंट के रूप में कार्य करते हैं, अर्थात इनके द्वारा किए गए कार्यों के लिए करा कि सभी साझेदार उत्तरदायी होते हैं, इन्हें हम जनरल और ऑर्डिनरी partners भी कहते हैं। क्या कह रहा है बेटा, एक्टिव partners जो है इसमें कह रहा कि फुल फ्लैग partners में जो पहला जो partners है इसमें हमने बताया कि क्या है, ये एक्टिव होता है क्योंकि those partners who take active participation in, in the administration of the firm are called active partners. कह रहा है कि वो partners जो फर्म के प्रशासनिक जो है उसमें पार्टिसिपेट करता है, एक्टिव रूप से पार्टिसिपेशन करता है, उसको हम एक्टिव partners कहते हैं। कह रहा है कि ये जो है कैपिटल इन्वेस्टमेंट करते हैं, मनी इन्वेस्टमेंट करते हैं फर्म में, प्रॉफिट और लॉस है उसमें हिस्सा लेते हैं, और कह रहा है कि इनकी जो लाइबिलिटीज है वो अनलिमिटेड होती है बेटा। दीज कह रहा है कि partners एक्ट जो कि as a agent of the firm, ये फर्म के एक एजेंट के रूप में होते हैं। क्यों? या दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं all other partners are responsible, सभी जो साझेदार हैं वो उत्तरदायी होते हैं फ्रॉम their deal. कह रहा कि done as, as agent they are also known as a general और ऑर्डिनरी partners. क्या कह रहा है बेटा इसमें? ये कह रहा है कि जो, जो ये साझेदार द्वारा जो इस प्रकार की जो डीलिंग की जाती है, इसमें कह रहा है कि इनके द्वारा किए गए कार्यों के लिए वो सभी साझेदार उत्तरदायी होते हैं, जिन्हें, जिन्हें, इसमें जनरल और ऑर्डिनरी partners भी कहते हैं। इस प्रकार का जो होता है उसको हम एक्टिव partners कहते हैं। इसमें मेन रोल क्या बताया गया है कि ये फर, ये जो partners हैं वो फर्म में जो एडमिनिस्ट्रेटिव होते हैं, प्रशासनिक जो है डिसीजन जो है उनमें इनका इन्वॉल्वमेंट होता है एक्टिव रूप से। दूसरा, ये मनी इन्वेस्टमेंट करते हैं और प्रॉफिट और लॉस है उसमें हिस्सा लेते हैं। इनकी लाइबिलिटीज अनलिमिटेड होती है बेटा। और कह रहा है कि ये एक एजेंट के रूप में भी काम करते हैं, क्योंकि इनके द्वारा जो किया गया जो है उसके लिए ये सभी उत्तरदायी होते हैं। और कह रहा है कि इस प्रकार का जो होता है उसको हम यानी कि इसमें मेनली दो प्रकार के जनरल और ऑर्डिनरी partners होते हैं। दूसरा कह रहा है कि स्लीपिंग और डोरमेंट पार्टनर। स्लीपिंग और डोरमेंट पार्टनर क्या है? स्लीपिंग और dormant partners are those who do not have an active participation in the administration but कह रहा है कि invest money, have a share in profit and loss and have unlimited liability. देखिए बेटा, दूसरा क्या है? स्लीपिंग और डोरमेंट पार्टनर, जिसको हम स्लीपिंग, स्लीपिंग और डोरमेंट partners को हम कह सकते हैं निद्रालु अथवा शिथिल जो साझेदार होते हैं। इस प्रकार के जो partners हैं उनको हम स्लीपिंग और डोरमेंट partners कहते हैं। स्लीपिंग और dormant partners are those who do not have an active participation in the administration. क्या कह रहा है कि ऐसे साझेदार जो, क्या कह रहा है कि ऐसे साझेदार जो है फर्म के जो एडमिनिस्ट्रेशन जो है इसमें ये एक्टिव रूप से इन्वॉल्वमेंट नहीं होते, जो प्रशासनिक कार्यों में इसकी हिस्सेदारी नहीं होती, बट इन्वेस्ट मनी, ये पैसे जो है कैपिटल इन्वेस्टमेंट करते हैं, have a share in profit and losses, कह रहा कि प्रॉफिट और लॉस में हिस्सा लेते हैं, एंड हैव अनलिमिटेड लाइबिलिटीज, और इसकी लाइबिलिटीज भी अनलिमिटेड होती है, असीमित होती है। क्या कह रहा है बेटा? स्लीपिंग और डोरमेंट partners का मतलब है निद्रालु या इस प्रकार के जो है हम ये कह सकते हैं शिथिल जो है साझेदार जो है, ये इस पर ये partners जो है क्या करते हैं कि पार्टनरशिप जो है फर्म है उसके एडमिनिस्ट्रेशन जो है प्रशासनिक कार्यों में इनका एक्टिव रोल नहीं होता, इनका इन्वॉल्वमेंट नहीं होते, परंतु ये करा कि क्या मनी इन्वेस्टमेंट करते हैं, प्रॉफिट और लॉस जो है उसमें हिस्सा लेते हैं और इनकी लाइबिलिटीज भी ऊपर वाले जैसे एक्टिव partners हैं उनकी तरह इनकी लाइबिलिटीज अनलिमिटेड होती है। बट इसमें डिफरेंस क्या है, वो एडमिनिस्ट्रेटिव जो है उसमें इन्वॉल्वमेंट होता है, उनको हम एक्टिव partners कहते हैं। जो एडमिनिस्ट्रेटिव जो एक्टिविटीज हैं, जो डिसीजन है, उनमें इनका इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, उनको हम यानी कि स्लीपिंग partners कहते हैं। सीक्रेट partners, देखिए नेक्स्ट जो है हमारा सीक्रेट पार्टनर, जिसको हम गुप्त साझेदार कहते हैं। अब करा कि a partners is known as secret partners whose relation with the firm in a in is a known of the general public, however he has all the करा की features like the rest of the partners, he invest capital, share its profit and losses, करा की take parts in the management and has unlimited liabilities. क्या कह रहा है बेटा? नेक्स्ट जो हमारा सीक्रेट partners है, और सीक्रेट पार्टनर को हम गोपनीय साझेदार कहते हैं। करा कि वे साझेदार जिनके फर्म के साथ आ, साथ संबंध की आम जनता को जानकारी नहीं होता। क्या कह रहा है कि ऐसे जो partners हैं जिसके फर्म के साथ जो संबंध जो है उसकी आम पब्लिक को नॉलेज नहीं होती, और इसकी शेष जो साझेदारी विशेषताएं जो है, फीचर्स जो हैं, वो कह रहा है कि अन्य partners के समान होती हैं। ये पूंजी विनियोग करता है, कह रहा है कि लाभ हानि में हिस्सेदार होता है और प्रबंध में भाग लेता है, इनका दायित्व भी अनलिमिटेड होता है। क्या कह रहा है बेटा? सीक्रेट partners का मतलब क्या है? गोपनीय साझेदार होता है। कह रहा है कि ये ऐसे partners जो हैं जो कि पार्टनर फर्म के साथ इनके क्या संबंध हैं, कह रहा है कि इनका आम पब्लिक को नॉलेज नहीं होती, आम जनता को नहीं पता होता। कह रहा है कि इनकी बाकी इसकी सारी विशेषताएं जो हैं, कह रहा है कि जो हमारे और partners हैं उनकी तरह ही होती है। ये कैपिटल इन्वेस्टमेंट करते हैं, प्रॉफिट और लॉस जो है उसमें हिस्सा लेते हैं, और कह रहा है कि इनकी जो ये मैनेजमेंट जो है टेक पार्ट्स इन मैनेजमेंट और कह रहा है कि ये मैनेजमेंट में भी इन्वॉल्व होते हैं एंड हैज़ अनलिमिटेड लाइबिलिटीज और इनकी जो लाइबिलिटीज है वो क्या होता है बेटा? अनलिमिटेड होती है। क्या बताया मैंने? सीक्रेट partners जो है, इसमें एक विशेष जो बात है वो ये होती है कि इनको आम पब्लिक को इनके फर्म के साथ क्या संबंध है इसकी नॉलेज नहीं होती और ऐसे ये इनकी बाकी सभी विशेषताएँ जो फीचर्स हैं वो partners की तरह होती है। ये कैपिटल भी इन्वेस्टमेंट करते हैं, प्रॉफिट और लॉसेज है उसमें हिस्सा भी लेते हैं, इनकी लाइबिलिटी जो है अनलिमिटेड होती है, ये मैनेजमेंट में भी भाग लेते हैं। इस प्रकार के जो partners होते हैं इनको हम सीक्रेट partners के नाम से जानते हैं। तो बेटा आज जो है हमने partners के बारे में डिस्कस किया, जो कि मेनली दो प्रकार के partners होते हैं, एक फुल फ्लैग पार्टनर, दूसरा क्या है not full fledged partner. Full fledged partners वो होते हैं जिनका फर्म के साथ सीधा संबंध होता है, पर सीधा संबंध होता है, वो कैपिटल इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो वो कह रहा है कि मैनेजमेंट में इन्वॉल्वमेंट होता है और उनकी लाइबिलिटीज अनलिमिटेड होती है। अब इसके इसके बाद हमने फुल फ्लैग partners को मेनली तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। नंबर एक एक्टिव partners, नंबर दो स्लीपिंग डोरमेंट partners, नंबर तीन जो है सीक्रेट partners. एक्टिव partners में मैंने क्या बताया था कि जो है जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें इनका इन्वॉल्वमेंट होता है, एक्टिव रूप से ये पार्टिसिपेट करते हैं। स्लीपिंग partners में बाकी ऊपर वाले की सारी फीचर्स होती हैं, इनमें क्या है ये मैनेजमेंट में इनका इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, ये ए, ए, जो मैनेजमेंट में जो एक्टिव रूप से पार्टिसिपेशन इनका नहीं होता। सीक्रेट partners जो है ये एक ऐसे partners होते हैं जिनका आम पब्लिक को ये नॉलेज नहीं होती कि फर्म के साथ इसके क्या संबंध है। बाकी कह रहा है कि सारी फीचर्स जो है बाकी partners हैं उसकी तरह होती हैं, ये मनी भी इन्वेस्टमेंट करते हैं, प्रॉफिट और लॉस जो है उसमें भी हिस्सा लेते हैं और कह रहा है कि बेटा अपने मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट जो है उसमें भी भाग लेते हैं और इनकी लाइबिलिटी भी अनलिमिटेड है। कल जो है हम not full fledged partners के बारे में डिस्कस करेंगे।